सब्सक्राइब करें आइडियल PROGRESSIVE SCHOOL के यूट्यूब चैनल को और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच सके।
अध्याय पाँच देख रहे हैं, संस्थाओं का कामकाज। हमने देखा संसद की आवश्यकता क्यों है, तो हिंदुस्तान में जो संसद है उसके बारे में जानेंगे। दो सदन है हमारे पास। जो पहला सदन है वो उसके जो सदस्य है जिसको हम लोकसभा कहते हैं, उसके सदस्य यानी कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो सीधे जनता द्वारा चुने जाते हैं अमूमन। यानी कई देशों में इस तरीके की व्यवस्था है, लेकिन हमारे यहाँ जो लोकसभा है उसमें जनता द्वारा चुने ही प्रतिनिधि जाते हैं और वो जनता की ओर से एक्चुअल जो अधिकार है उनका वो प्रयोग करते हैं। जो दूसरा सदन है वो परोक्ष रूप से चुना जाता है। जैसे जो राज्यसभा हमारे यहाँ, जैसे ये आप देख रहे हैं कि लोकसभा और राज्यसभा ये हमारे दो सदन हैं। इन सदनों में लोकसभा तो डायरेक्टली हम एमपी चुनते हैं अपने क्षेत्र का, और राज्यसभा के जो एमपी हैं वो चुने जाते हैं किनके द्वारा? वो चुने जाते हैं जो ये जैसे मान लीजिए यूपी की स्टेट असेंबली है, तो जो स्टेट असेंबलीज होती हैं यानी जो विधानसभा है उसमें जो एमएलएज हो सक, होते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, तो राज्य के जो एमएलए हैं वो चुनते हैं राज्यसभा के मेंबर्स को। ध्यान रखिएगा, राज्यसभा के मेंबर को एमएलए चुनते हैं राज्य के। जैसे मैंने बताया कि दूसरा सदन जो आरएस का है यानी कि जो राज्यसभा है उसमें सदस्य ये परोक्ष रूप से चुने जाते हैं, इनको जनता नहीं चुनती है। इनके कुछ विशेष काम होते हैं और इनका जो काम है, जो राज्यसभा का हमारे यहाँ काम है वो अलग-अलग राज्य हमारे यहाँ है, क्षेत्र है, संघीय इकाइयाँ हैं, इनके लिए इनके हितों की निगरानी करना होता है राज्यसभा का काम। फिर से मैं बताता हूँ आपको, हमारे देश में संसद के दो सदन हैं। जो पहला सदन है जिसको हम राज्यसभा कहते हैं, इसको हम कहते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स, क्योंकि हमारे यहाँ अलग-अलग स्टेट्स हैं, 28 स्टेट है हमारे देश में, काउंसिल ऑफ स्टेट्स राज्यसभा। और दूसरा होता है लोकसभा, ये है हाउस ऑफ पीपल, क्योंकि लोग इनको चुन के भेजते हैं। भारत का जो राष्ट्रपति है वो संसद का हिस्सा ही होता है, लेकिन वह दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वो इनका हिस्सा जरूर होता है, लेकिन वो सदस्य नहीं होता है। इसीलिए संसद के फैसला जो भी यहाँ लोकसभा और राज्यसभा दोनों में पारित होगा, कोई फैसला होगा, राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद ही लागू होगा। हमने जो लोकसभा और राज्यसभा के बारे में बात की, इसमें सवाल जरूर उठता है कि लोकसभा और राज्यसभा है क्या, इनमें अंतर क्या है। तो मैं पहले अंतर बता देता हूं, फिर मैं देखता हूं इनके कंपैरिजन के बारे में। सबसे पहले समझिएगा कि जो लोकसभा है उसके मेंबर्स जो एमपी बनेंगे लोकसभा के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो डायरेक्टली, डायरेक्टली जो लोग, लोग हैं हिंदुस्तान के, जो एलिजिबल वोटर्स हैं, 18 प्लस वोटर्स हैं, सिटीजन्स हैं, वो वोट करते हैं लोकसभा के लिए, मेंबर्स के लिए। राज्यसभा के जो है वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली यानी जो हमारे स्टेट्स हैं उसमें जो एमएलएज होते हैं वो चुनते हैं राज्यसभा के मेंबर्स को। लोकसभा का टर्म बिल्कुल फिक्स है, एक बार सरकार बनेगी तो पाँच साल के लिए चलेगी। राज्यसभा का जो टर्म है ये ये एक परमानेंट बॉडी है, इसमें जो एक तिहाई मेंबर है वो रिटायर हो जाते हैं हर दो साल बाद। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए एक एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ, तीन सौ अगर मेंबर है तो वन थर्ड कितने हुए? सौ। सौ जो हो गए वो रिटायर हो जाएँगे हर दो साल बाद। लोकसभा की जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है, जितने मेंबर इसमें हो सकते हैं वो पाँच सौ बावन है, इतने हैं नहीं अभी हमारे पास। Four fifty four five forty five इतने हैं, जिसको हम five forty three plus two करते हैं, ये तो एमपी चुने जाते हैं, दो एंग्लो इंडियन हैं जो राष्ट्रपति चुन सकते हैं। जो राज्यसभा है उसके अभी मेंबर फिक्स हैं 250 मेंबर्स हैं इसमें, और अभी हमारे पास ये 245 है, क्योंकि इसका जो भागीदारी होती है वो होती है 238, ये स्टेट द्वारा चुने जाते हैं, एमएलए चुनते हैं इनको, और 12 मनोनीत किए जाते हैं प्रधानमंत्री ये राष्ट्रपति द्वारा। इसके अलावा जो मनी बिल है, पैसों वाले जो बिल है, वो सीधा लोकसभा में पेश किए जाते हैं, क्योंकि जो पैसा है, वित्त है, वो एडमिनिस्ट्रेशन करना है पूरे देश का, वो यही पेश किया जा सकता है। राज्यसभा का के पास इस मनी बिल के लिए पावर नहीं है। ध्यान रखिएगा, लोकसभा बहुत पावरफुल है, बहुत ज़्यादा पावरफुल है राज्यसभा के के बनिस्बत। राज्यसभा उतनी पावरफुल नहीं है लोकसभा के। तो जो लोकसभा और राज्यसभा है, दोनों सदनों में प्रभावशाली कौन है, ये ज़रूर सवाल उठता है, क्योंकि राज्यसभा को पुराने ज़माने से हम अपर हाउस कहते चले आ रहे हैं, लोकसभा को हम लोअर हाउस कहते चला रहे चले आ रहे हैं। लेकिन ये केवल भाषा का इस्तेमाल है। लोकसभा बहुत प्रभावशाली होती है। अधिकतर मामलों में जो जो अधिकार होता है, तो सबसे बड़ा अधिकार, सर्वोच्च अधिकार जिसे हम कहते हैं, वो लोकसभा के पास होता है। जैसे मैं आपको कुछ इसका एग्जांपल देता हूँ। कोई भी सामान्य कानून को पारित करने के लिए दोनों सदन चाहिए हमें, यानी लोकसभा और राज्यसभा दोनों में ये बिल पेश होगा। लेकिन अगर दोनों सदनों के बीच कोई मतभेद हो जाता है तो एक संयुक्त अधिवेशन हो जाता है, लोकसभा और राज्यसभा वाले दोनों बैठेंगे, दोनों के बीच में संयुक्त अधिवेशन हो जाएगा। लेकिन आप देखिए लोकसभा में जो मेजोरिटी है, मतलब पाँच फाइव फोर्टी फाइव मेंबर्स हैं, फाइव फोर्टी थ्री मेंबर्स है इसके पास, यहाँ ढाई सौ है, है ना। उसमें भी हमारे पास अगर अभी देखेंगे दो सौ पैंतालीस ही है, पाँच है नहीं अभी। तो अभी भी मेजोरिटी जो है लोकसभा के पास होती है। तो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो आपको लगेगा कि लोकसभा में क्योंकि मेजोरिटी है तो लोकसभा राज्यसभा साथ भी बैठे तो लोकसभा की मेजोरिटी के कारण ये बिल पास हो जाएगा। लोकसभा में जो पैसे के मामले हैं, जैसे मैंने बताया आपको, जो मनी बिल है वो लोकसभा में ही पेश हो सकता है। राज्यसभा क्या कर सकती है, अगर कोई बिल है तो उसको चौदह दिन के लिए बस डिले कर सकती है। अगर इनके पास जाता है तो चौदह दिन के लिए डिले कर सकती है, अपने सुझावों के साथ भेज सकती है। लेकिन राज्यसभा कभी भी ये जो मनी बिल है, पैसे वाला बिल, इसको रोक नहीं सकती, कभी भी रोक नहीं सकती। ध्यान रखिएगा, मैं मनी बिल की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात यह हो जाती है कि लोकसभा जो मंत्री मंत्री परिषद है, सारे मंत्री जो है देश के, उनको नियंत्रित करती है। यानी प्रधानमंत्री वही बन सकता है जिसको लोकसभा में बहुमत हासिल हो। वो ये कह सकता, देखिए आधे से अधिक लोकसभा सदस्य अगर ये कह दें कि तो कि उन्हें मंत्री परिषद पर विश्वास नहीं है तो प्रधानमंत्री समेत सभी मंत्रियों को पद छोड़ना हो जाएगा। राज्यसभा को ये अधिकार हासिल नहीं है। लोकसभा का एक दिन है, किस तरीके से दिन की शुरुआत होती है, कितना बिजी शेड्यूल होता है, अलग-अलग बिल पेश किए जाते हैं, सरकार से विपक्ष कई सवालों पे जवाब मांगता है, जवाब भी दिए जाते हैं सरकार द्वारा। और इस तरीके से पूरी, केवल यही नहीं कि एक पक्ष, चाहे वो कृषि हो, चाहे वो वित्त मंत्रालय हो, चाहे वो कोई भी मंत्रालय हो, सारे के सारे मंत्रालय जो है वो आपस में डिस्कस करते हैं और बात करते हैं, लोग इस पे अभिभाषण देते हैं, डिबेट होता है और उसके बाद बहुत विचारणीय के बाद, बहुत गहरे डिस्कशन के बाद कोई कानून बनता है और लोग को, लोगों को जानकारियां मिलती है। अब देखिए कार्यपालिका, जब हम कार्यपालिका की बात करते हैं तो इसमें दो कार्यपालिका की मैं बात करूंगा आपसे। ध्यान रखिएगा कि हमारे दिमाग में एक थोड़ा सा एक, एक कंफ्यूजन रहता है कि जो देश को चला रहे हैं, जैसे आपके प्रेसिडेंट हो गए, प्राइम मिनिस्टर हो गए, क्या ये कार्यपालिका है? मंत्री क्या ये कार्यपालिका है? या जो हम सिविल सर्वेंट चुनते हैं, जो आईएएस बन के आते हैं, जो अलग-अलग you know UPSC के एग्जाम से आते हैं, वो तो नहीं है कार्यपालिका। कौन कार्यपालिका है? तो हमारे पास दो कार्यपालिका होती है, राजनीतिक कार्यपालिका और स्थायी कार्यपालिका। इससे पहले जो सरकार है उसके विभिन्न स्तरों पे, अलग-अलग स्तरों पर अधिकारी होते हैं। अधिकारी वो होते हैं जो रोजमर्रा के जो फैसले होते हैं उनके लिए ये कहें कि जनता के द्वारा दिए गए सबसे बड़े अधिकारों का इस्तेमाल कौन कर रहा है, कौन कर रहा है? नेतागण कर रहे हैं। लेकिन ये जो इनको एग्जीक्यूट कराना है, इनको नेता, एक नेता इतना बड़ा नेता कैसे इतने सारे काम कर लेगा? या फिर उस वो, वो डिसीजन लेता है और वो एक बात कहता है और उसका एग्जीक्यूशन कौन करता है? उसके पीछे जो लोग, एक जो एक उसकी, उसका जो एक मैनेजमेंट है वो करता है ये काम। तो इन अधिकारियों को हम सामूहिक रूप से कार्यपालिका कहते हैं, यानी कि जो सरकार हो गई उसके अलावा जो साथ में नौकरशाह हो गए, लोग हो गए। यानी कार्यपालिका का मतलब होता है सरकार की जो नीति है, सरकार ने जो पॉलिसी बनाई है, सरकार ने जो भी बात कही है या डिसाइड की है या जो लोकसभा राज्यसभा में हुआ है, उसको कार्य रूप देना, उसको फलीभूत करना या एग्जीक्यूट कराना, ये कार्यपालिका का काम होता है। तो अगर हम सरकार की बात कर रहे हैं तो हम कार्यपालिका की बात करते हैं। हम कहते हैं ना यार सरकार ठीक से काम नहीं कर रही है, सरकार अच्छा काम कर रही है। तो सरकार होता कौन है, सरकार होती कौन है? इसमें सरकार में दो चीजें आएंगी, एक राजनीतिक कार्यपालिका, एक स्थायी कार्यपालिका। अब इनका अंतर समझिएगा। कोई भी लोकतंत्र में हम जब बात करते हैं तो कार्यपालिका दो हिस्से में होती है, राजनैतिक और स्थायी कार्यकारी। यानी जब जनता, जब आप और मैं जब किसी साहब को चुन लेंगे, ये मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट बन गए, मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट बनने के बाद अगर ये मेजॉरिटी में है और ये कैबिनेट में आ जाते हैं या फिर प्रधानमंत्री जी इनको कोई पद दे देते हैं या मंत्री बना देते हैं या फिर राज्य मंत्री बना देते हैं, तो अब इनके साथ कई लोग जुड़ जाएँगे, इनके साथ कई लोग जुड़ जाएँगे। तो ये साहब जो हो गए, इनको हम कहेंगे ये राजनैतिक कार्यपालिका हो गई। इनके साथ जो लोग जुड़े हैं, जैसे ये आईएएस हो सकते हैं, इस तरीके के लोग हो सकते हैं जो बहुत बड़े बड़े एग्ज़ाम से आए हुए हैं, इनका इन ये जो लोग हैं इनको हम कहेंगे ये स्थायी कार्यपालिका है। यानी आप एक तरीके से सरकारी अधिकारी जो हो गए, वो आप डायरेक्टली जो उनके साथ काम करते हैं, नेतागणों के साथ काम करते हैं, उनकी बात मैं कर रहा हूँ। तो कार्यपालिका के दो हिस्से हो गए, जनता ने जिन्हें चुना है वो राजनीतिक कार्यपालिका हो गई। ये राजनीतिक व्यक्ति होते हैं, बड़े फैसले लेते हैं और लंबे समय के लिए नियुक्त नहीं होते, पाँच साल इनका कार्यकाल होता है। लेकिन जो लोग, जैसे मान लीजिए यूपीएससी से कोई आईएएस बन के आया है ना, सिविल सिविल सेवा उन्होंने उत्तीर्ण की, पास की और वो आईएएस बन के आए, तो ये स्थायी कार्यपालिका होती है, प्रशासनिक सेवा होते हैं जो लंबे समय के लिए एक जैसे साठ साल तक की ये नौकरी करते हैं, इसके लिए ये नियुक्त होते हैं। तो लोक सेवाओं में काम करने वाले लोगों को सिविल सर्वेंट कहा जाता है या इन्हीं को नौकरशाह भी कहा जाता है। तो ये सत्ताधारी पार्टी अगर बदल भी गई, मान लीजिए बीजेपी की है तो ही ये लोग काम कर रहे हैं साथ में, और फिर कांग्रेस की आ गई आईएनसी, फिर भी ये लोग काम कर रहे हैं, तो ये लोग फिक्स रहते हैं। लेकिन जो राजनीतिक कार्यपालिका है वो चेंज होती रहती है। अब ये पूछ सकते हैं आप कि सारा काम तो यही कर रहे हैं, इन्होंने तो फैसले ले लिए, इन मंत्री साहब ने फैसले ले लिए, ये तो आईएएस वगैरह ये सारे काम कर रहे हैं बाकी, तो पावरफुल तो ये होंगे क्योंकि ये इतना बड़ा एग्जाम क्रॉस करके आए हैं, इतनी इंटरव्यू कर क्रॉस करके आए हैं, ये साहब ने तो, ये साहब खड़े हुए इलेक्शन में और ये जीत गए, ऐसा नहीं है। जब ये साहब जीते हैं, अब देखिए 10 से 15 लाख जनता एक एमपी को चुनती है, ये एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, बल्कि उससे ज्यादा भी जनता हो सकती है। इतने सारे लोग जब एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को चुनते हैं तो अब इनकी जिम्मेदारी हो गई इतने सारे लोगों के लिए, जितने सारे लोगों ने इनको चुना है उनकी जिम्मेदारी इनकी है। ये ये जो साहब बने हैं नेता, नेता के बाद अगर ये एमपी बन गए या फिर विधायक बन गए और एमपी के बाद फिर ये मंत्री बन गए, तो अब इनकी जवाबदेही हो गई। तो इसीलिए नौकरशाह जरूरी आप कह सकते हैं, ठीक है चलिए किसी को बहुत अच्छा स्वास्थ्य का नॉलेज हो, विज्ञान का नॉलेज हो, आईएएस बन के आया है, बहुत अच्छा इन्होंने पढ़ाई लिखाई कर रखी है, लेकिन लेकिन फिर भी ध्यान रखिएगा कोई भी लोकतंत्र होता है इसमें आप और मैं सबसे बड़े हैं, आप और मैं, क्योंकि हमने चुना हुआ है किसी को तो वो सबसे बड़ा हो गया। यानी कि जनता की इच्छाओं को लागू करने का अधिकार किनके पास है? जिन्हें, जिनको आपने चुना हुआ है। आपने ये आईएएस अधिकारियों को तो नहीं चुना, ये तो एग्जाम के तौर पे आए हैं, लेकिन आपने इन लोगों को चुना है जो आप जो फैसले लेने वाले हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि एक मंत्री साहब, ये मंत्री साहब है, मान लीजिए ये वित्त मंत्री हैं, मान लीजिए ये एक उद्योग मंत्री है। तो ज़रूरी नहीं है कि इनको उद्योग के बारे में सब कुछ पता हो, वित्त मंत्रालय के बारे में कुछ सब कुछ पता हो, ऐसा ना माना जाता है ना उम्मीद हम इनसे करते हैं। लेकिन इनके पास ये विशेषज्ञ होते हैं, यानी ये आईएएस अधिकारी होते हैं, सिविल सेवा वाले नौकरशाह होते हैं, साथ में बहुत सारे ये अलग अलग विशेषज्ञ भी होते हैं उस सब्जेक्ट के। उनकी बात ये सुनते हैं, समझते हैं और उसके बाद फिर अपने विवेक से ये मंत्री साहब एक फैसला लेते हैं या फिर निर्णय लेते हैं। ध्यान रखिएगा, इसीलिए जो मंत्री है यानी कि राजनीतिक कार्य कार्यकारिणी या कार्यपालिका, पॉलिटिकल एग्जीक्यूशनरीज जो होते हैं वो ज़्यादा पावरफुल होते हैं बनिस्बत की जो स्थायी कार्यपालिका है उनसे।